हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं करें उला, लुटाएं तसकता है । हमारे, लुटा है करें है। करें तयुचे कि अक्रड़ कि खिरेक है खुच्छू? अणिताम! बाजू? समधंदन लेकर आओ? अड़ तो सॉरी आर अच्छा तुम एक काम करो तुम चिल्ला लो मशपर रेकेंड प्लीज इस तरह से चुप मत बैठो अच्छा चलो मैं होटिल से खाना ओर्डर कर रहा हूं तब बुलाओ खाओगी ना अनिता तुमने सुभा से कुछ ने काया मेरा गुस्सा खाने पर तुम मत उतारो यार कोई चारा है मेरे पास हमेशा कनाटक है तुम्हारो अले गल्ती करते हो फिर सॉरी बोलते हूं नाटक, excuse me, मैं एक businessman हूं और पैसा कमाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है वक्त भी देना पड़ता है अच्छा, तो सारा वक्त भी देना पड़ता है और अपनी बीबी के लिए गंटा भी नहीं है ना तुम्हारे पास अगर ऐसा ही था तो क्या ज़रोदी मुझे अपने सा दुबाई लेकि जा देंगी मैं घर पर ही ठीक थी कमाल है यार तुम्ही तो जिद कर दी के तुम्हें दुबाई जाना है देखर जाओ तो प्रॉब्लम ना ले जाओ तो प्रॉब्लम साथ में जले कीबात कीती सुभाष तुम मुझे बताओ, इस पुरे एक हदे हमने एक दूसरे के साथ कितना गवक बताए ब्रेक्वस टेबल पर हम साथ में ब्रेक्वस करते है लेकिन तुम अपने फोन पर अपनी सेक्विझे से बात करते हो तुम भी तो अपनी शॉपिंग करने में बिजी रहतीं थी, कितना सोना खरीदा है तुमने? अच्छा, तुम मुझे बता, कि कितना सोना खरीदा है मैंने? मैं, मैं कहां जाती हूँ, कितनी शॉपिंग करती हूँ, तुम्हें कोई परवा है मेरी? पूरे ग्यारा लाग का सोना खरीदा है तुमने, सब पता है मुझे मैं सोने की बंजर में नहीं रहना जाती सुभाश एक पत्नी को एक पती का प्यार रस के साथ की भी ज़रोत होती है और अगर ऐसा ही चलता रहाना तो मुझे नहीं लगता के हमारे शादी कभी भी टिक पाएगी इसका तो रोज आना का यही ड्रामा है हमिश्या का यही नाट था के सुभाश का तले फिले गल्दी करता है और फिर सौरी बोलता है यह जिस रोज रोज के जगरे से आप तो रोज को कभ पता चला के डॉली जी की मौत हुई है सर एक अग घंटा पहले हम लोग दुबई से मुंबई लैंड होकर सीधा घर आया है अनिता ने गहने रखने के लिए तुजोरी खोली इसमेन तो गहने थे और नहीं मेरी इंपोर्टेंट फाइल्स तुस्पटिसर दॉली जी किलाश थी अज़ा था जा कितने समय के लिए दुबई में ठेरे थे अपलों अपलों के गहर मौजूदगी में आपके सेकेट्री दरवाजा खोल के घर के अंदर आती है आपके बेडरू में खुछती है आपकी फिजोरी खोलती है और अपने आपको पिजोरी के अंदर बं कर दे थी है वो क्या सुजाइट करना चाहती थी? अपने साथी के साथ चोरी की रादे से घर में गोसी हूँ और उसके साथी नो से धोका दे दिया सारा माल लेकर खुद गायब हो गया सर प्लीज कैसे भी करके आप मेरे घहने ढूण लीजए उन घहनों में हमारे पुष्टैनी हीरो का हार है जो बहुत ही महंगा है उसमें जामुनी रंगे हीरे भी है प्लीज सर पुष्टैनी हार? जी इनके परदादा के यहां पर यह परमपरा सद्यों से चली आ रही है कि वो हार उनकी नई भूखों मिलेगा स्माइली वाली बॉल मॉन्टी मॉन्टी वो मशूर जोल थी? अनकेल वही गैनों का चोर जिसके पीछे बहुत टाइम से देजवर की पुलिस लगे हुई लगिन हर बार वो चकमा देगे भाग जाता है वह सबसी बड़ी बात यह है कि आज ता किसी ने उसे देखा तट नहीं आले जा सर यह स्माइली बॉल मिला है तिजोरी के अंदर स्माइली? मतले भी यह सब मॉन्टी करना है? वो सबता है सर दया आज़र एक मिला दया यह है डॉली की आँखों में जो लाल जामुनी रंग के धब्दे दिखाई दे रहे हैं यह औक्सिजन की कमी की वज़े से है सांस अटक गे थी इसकी, इसलिए मात हुई है इसका मतलब किसीने इसुपला खोटके यह से मार डिया और फिर ते जोरी के अंदर बंद कर दिया नहीं रजब जिस वक्त डॉली को अटी जोरी में बंद किया गया यह जिन्दा थी पंगुटने से महत हुई है इसकी जिन्दा ते जोरी में बंद किया? हाँ और इसके तीन-तीन कारणग है एक तो तीजोरी का दरवाओ अंदर की तरफ से थोड़ा सा दबा हुआ है ऐसा लगता है किसी ने मुख्का मार करके इस दरवाजे को खोलने की कोशिश की है अर दूसरा इस तीजोरी पे अंदर की तरफ खरूच के निशान है लगता है किसीने च्छटपटाक में इसे खरोच जाए और तीसरा तयाई धर्वाजे करन देख रहा हूँ ऐसा ही रंग यह देखो इस डॉली के नाखुनों में भी है बैचारी ने कितनी कोशिश की होगी तीजोरी से बाहर निकलने के लेकिन जब कामियाब नहीं हुई तो अंदर ही घुटके मर गए आरज तीजोरी के अंदर का सारा माल भार निकाल दिया और डॉली को इस खाली तीजोरी के अंदर बन कर दिया और यह सब किया है यह स्माइली बॉल रखने वाले मॉंटी ने मेरी बच्ची किसने मारा सर मेरे बेटी को किसने जी लिया मेरे बुरापे के साहरे को आप शांत हो जाए प्लीज हम आपका दुख समझते हैं हम लोग तैकिकात कर रहे हैं डॉली के गुनेगारों को आम लोग छोड़ेंगा नहीं यह सही समय नहीं आप से सवाल पूछने का पर इस घर में आप लोग सालों से रह रहे हैं नहीं साप हम तो एक छोटी से खोली में रहते थे एक साल पहले डॉली ने अपनी मेहनत की गमाई से एक घर खरीदा बड़े प्यार से सजाया लेकिन क्या फायदा डॉली ने रही डॉली ने ये घर खरीदा था माफ कीज़ेगा पर डॉली की तनखा तो सिर्फ पच्छी सजार रुपे थे इतनी तनखा में ये घर खरीदना और ये सारी चीजें उसे हर महीने बोनस मिलता था हर महीने बोनस? उसकी महनत और लगम से उसके बहुत खुश थे उसे हर महीने कैश बोनस मिलता था पांच लाख रुपे पांच लाख रुपे महीने? हाँ साब, उसे दो दिन पहली इस महीने का बोनस मिला था पांच लाख रुपे वो पैसे कहा है? डॉनी के कमरे में है सर हम देख सकते हैं? जी, मैं लेकर आता हूँ सरी डॉली चाहे जितनी भी महनत क्यों ना करती हो लेकिन पाँच लाख रुपए कोई किसी को क्यों देगा? हर वही ने? समझ में नहीं आ रहा है बात तो अचीब है तंखाब 25,000 और बोनस पांच लाख रुपए डॉली के बॉस सुबाजी से मिलना पड़ेगा बाबरे एक चोर इतनी सारी चोरियां करने के बावजूद आज तक कानून के शिकंजे में नहीं आए सिर हम इस मॉन्टी का केस रिकॉर्ड देखके लगता है कि जैसे इसने चोरी करना बच्पन से ही शुरू कर दिया था आप रे बाब इतनी सारी फाइले हैं मॉन्टी की लगता है उसके पुरे खांदान के इतियाज निकाला है तुम लोगोंने असर और इतियाज भी बड़ा दिल्चस्प है सौर से भी ज्यादा केसे दर्ज हैं इसके खिलाफ सर स्माइली बॉल के अलावा उसके खिलाफ नहीं कभी कोई सबूत मिला है नहीं कोई गवा इतने सारे केसे दर्ज होने के बावजूद भी किसी फाइल में उसका फोटो तक नहीं है सर वही तो बड़ी अजीब बात है ना कि सौ के ओपर चोरियां करने के बाद भी उसे किसे ने देखाने उसका चेरा तक पताने किसी को कैसे हो सकता है कई तो इन फाइलों में लिखा होगा तुम्हें मिला होगा उसके साथी लोग कौन है या पिर वो किस शेयर का है किस शेयर में काम करता है नहीं सर कुछ भी नहीं सर वो अकेला ही उपरेट करता है उसका कोई भी साथी नहीं कोई भी किरो नहीं सजिन, हर मुझरिम की कोई ना कोई कमजोरी होती है, बस उस कमजोरी को ढूंडो, तो मुझरिम भी मिल जाता है. सर, एक इंस्पेक्टर वर्धन है, जो दो सालों से मॉंटी के पीछे हाथ दो कर पड़ा है. और मॉंटी के लगबग हर केस की तहकीकात उन्होंने ही की. इंस्पेक्टर वर्धन, इंस्पेक्टर वर्धन, इसे भी प्रद्यूमन ही है. इस बार तो ये टेंडर मुझे ही मिलेगा, इससे सस्ता दाम और कुई कमपनी ड़ी नहीं सकती. आप लोग? डॉली मुडर केस के सिलसले में आपसे कुछ सवाल पुछने थे. जी, मुझे जितना कुछ पता था, आपको बताई जो कौँ सर. लेकिन आपने हमें ये क्यो नहीं बताया कि आप हर महीने डॉली को पांच लाख रुपे बोनस दिया करते थे. ये महरबनी किसी है? पांच लाख रुपे? हर महीने? जयां. और ये पैसे डॉली के घर से मिले हमें. एक कंस्रक्शन कांपणी की सेकरेटरी होने के हिसाब से, काफी आलिशान घर था उसका. और बड़े आशो आराम की जिंदगी जी रही थी. मिस्स सुभाश, सच सच बताइए. क्या डॉली आपको किसी बात को लेके ब्लैकमेल कर रही थे? क्या आप दोनों का अफेर चल रहा था? क्या उसका मो बंद करने के लिए आपने उसका खोन कर दिया? नहीं, गलत है ये सब. मेरे डॉली के साथ कोई चक्कर नहीं था. और वो पांच लाग तो मुझे पता भी नहीं है. सर्म, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता सर्. ऐसी भोली-भाली बातें बहुत सारे गुनेगारों के मुझे हम पहले भी सुझे के. प्रेडी, एक बार बता हूँ. मिस्टर सुभाज चुट्टी मनाने के लिए बाहर जाते हैं. और जब वो वापस लोटते हैं तो उनके घर की तिजोरी में हमें डॉली की लाश मिलती है. और डॉली के घर से हमें पांच लाक रुपे मिलते हैं. तो क्या लगते हैं तुम्हें? फ्रेडी का तजुर्बा यह कहता है कि सुभाज जी हमसे कुछ छुपा रहे हैं. मैं डॉली को सिर्फ सेलरी देता था हर मैने और कुछ ने हैं. चेक है मिसे सुभाज, आपको फिर परशान करेंगे. थैंक यू. हाँ, मेरी आज की सारी अपॉइटमेंट्स कैंसेल कर दो. मुझे आज बहुत जरूरी काम से जाना है. अरे बबनवा, अमरा सब्जी लेलो, सब्जी लेलो, अरे भैंगाल लेलो, अलू को भी लेलो. साब, सब्जी चेहे गया? गाजर चीह साब? नहीं. मुली, मुली? अरे बोलाना भाई नहीं चीहे जाओ. मॉन्टी भी नहीं? अरे यहाँ नहीं बड़ाना भाई नहीं लेहाँ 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 याजी? अरे यहाँ जी आपके इस टेमाटर्श है हमारा क्या काम? मॉन्टी काम बिलेगा अरे दो साल से तो मॉन्टी कम खुदा ही डूण रहे हैं दो साल हो गया फिर भी आप कामियाब नहीं हुए अरे मॉन्टी जैसे चोर को पकड़ना टामाटर बेचने वाला काम नहीं है इसलिए दो साल से बेज बदल के कोई फाइदा नहीं हुआ साब मेरे खबरीने ने खबर दिये सामने जो बंगला है ना एक लंडन से फैमिली है लंडन से बहुत सारा गयना लेके है यह बहुत सारा अजा कीमती गयने होते हैं मॉन्टी दर्शन देने जरूर आता है साही बोला साफ एसीबी साफ कहा रहे थे के मॉन्टी को पकड़ने में तुम हमारी मादद कर सकते हो काफी चानबीन किया तुमने उसके बारे में काफी फाइल सायार की है हाँ साफ आपका हो तो सबजी और फाइल दोनों लेकर आफिस पहुँचता हूँ हाँ उसके पहले यहाँ पर किसी को ठैरा के जाओंगा फिर आओंगा ठीक है बहुत जल्द ब्यूरे में आके मिलना हाँ साफ चलते है हाँ मुझे यह क्यों बला है कोई खास बात बहुत खास बात है सी आइडी इंस्पेक्टर्स मेरे ओफिस तक पॉच गए सी आइडी मंगर क्यों उस दोगे बाद डॉली की वज़ा से उस पहले ही शक्ता उस पर पनौती थी वो पनौती जब जिन्दा थी तब भी बिजनिस में भारी नुकसान हुआ उसके उएड़ा से बरने के बाद भी मेरे बड़ी मुझी मत काड़ी कर गए अब शान्त हो जाए शुबर्स अरे कैसे शान्त हो जाओ उसका गला अपने हाथों से धोड़ दिया होता न तो साथ अच्छा होता CID को मुझ पर ही शक है लेकिन अब आप चाहते क्या है अब किस्सा खतम करो येलो पैसे और भूल जाओ कि हम कभी मिले दे आज के बाद मुझे कॉंटेक करने की कोशिश मत करना अगर किसी को ये पता चला कि ये काम मैंने तुम्हे सौपाया तो अपना मुझ खोलने के लिए जिल्दा नहीं बचोगे तुम्हें समझे मुझे अपने पैसों से मतलब था जो कि मुझे मिल गए अब आप ये समझो कि मेरी जबान पर ताला लगिया है ताला तो जेल की सलाखों पर भी लगेगा लेकिन तुम दोनों को जेल के अंदर डालने के बाद C.I.D. जिया C.I.D. सुभाशी आपने पैसे देकर इसका मुझ तो बंद कर दिया लेकिन अफसोस फिर भी हमें इसका मुझ खोलना पड़ेगा अब आप खुद अपना मुझ खोलेंगे या फिर इसका ताला तोड़ना पड़ेगा भाग गया जिया C.I.D. जिया C.I.D. जिया C.I.D. जिया C.I.D. जिया C.I.D. जिया C.I.D. बंद के पैसे दे एथा सुभाश तोमें? प्सर, मिरे नहां विकॉल है और भै थर्ड़ाई डिट्रिक्टिव एजन्सी का माली को ठर्ड़ाई डिट्रिक्टिव एजन्सी का मालीक? ये, सेर. तो फिर हमें देर के भाग हें क्या? S.I.D. में डर गया था क्योंकि मुझे पता है कि C.I.D. वाले कि Сपती से पूच्ताश करते लेकिन तुमारा डॉली के साथ क्या लेना देना? सर विकल को मैंने हायर किया था मुझे शक्ता कि मेरे आफिस का कोई स्टाफ मेरे टेंडर्स की कॉन्फिडेंचल वाइब मेरे किसी दुश्मन को बेच रहा है पिछले कुछ महीनों से मेरे आज से काफी सारे टेंडर्स निकल गए हर बार कुछ ही पैसो का फरक आता था आपको पहले बताना चाहिए था कि आप डेटेक्टिव हो क्या पता क्या लगाया आपने इनको डॉली पर सख था इसलिए मैं उसको पर नज़र रखे वे था लेकिन मुझे ज़र उसकी हरकोदर पर कोई शक नहीं हुआ तो वो पांच लाख रुपए जो हर मैंने डॉली के पास आते थे उसका क्या वही तो सर सर जब आपने ओफिस में पांच लाख रुपए की बात करी तो मेरे शक है कीन में बदल गया कि डॉली ही मेरे दुश्मनों को मेरी फाइल्स बेच रही थी उसके बाद मैंने बिकुल को यहां बुलाया उसको पैसे दिया और कहा के सब कुछ भूल जाए अगर आप बिकुल तक पहुँच जाते तो आपको पता लग जाता कि वो डॉली पर मेरे ही कहने पर नजर रख रहा है और कहीं न कहीं आपको लगता कि आपको वो डॉली को मेने ही मारा हुच यह दाथ तो समझ में आ रहह線LikeDolly को हर मेने पांचलाक रुपए राग इस सुभाज कोई kompetitor दे रहा था इससवाज को मारा यह समझ में आ रहा है इस डॉली का मौन्टी को का कोई सम्मन था या फिर मॉन्टी ने डॉली को मारने का कॉंट्राक्ट लिया था सर अब इस मॉन्टी तक पहुचे के कैसे सीने इस्पेक्टर वर्दान अब वही मॉन्टी के बारे में कुछ रोष्णी डालेंगा सर इंस्पेक्टर वर्दान रिपोर्डिंग वर्दान गुड़ यह है इंस्पेक्टर सचिन श्रेया पंकच सर बाकी के ओफिसर्ज दया सर अभीजीत सर और फ्रेड़ी दिखाई ने दे रहे बार गये किसी और केस के सिलसिले में अच्छी बात है तुम जानते हो इन सब को सर आप में कौन नहीं जानता जब मैं पुलिस टेनिंग में था तो सी आईडी टीम के मिसाल दी जाती थी हमें परदान इस बार मॉंटे ने सिर्फ चोरी नहीं किया खून भी किया है माफ करने सर मुझे नहीं लगता मॉंटे केसी का खून कर सकता है क्यों? सर पिछले दो साल से मैं मॉंटी की केस की तेकिकात कर रहाँ सौ से भी जादा चोरियां किये पर उसने एक भी खूनने ही किया इस बार किया है उसने डॉली के बॉस कie घर पर चोरी की तब करता है जब खर पर कोई न हो बतलब जहाँ हो चोरी करना चाहता है वहाँ का हिलागा पहले च्छान लेता है तो वहाँ असपास रहने वाले लोगों से पुछ भी करता होगा और तभी शायद किसी ने उसे देखा भी होगा सर आप चेरे की बात कर रहे हैं आज तक उसका असली नाम किसी को नहीं पता ये मॉन्टी नाम तो हमने उसके गुनाओं की फाइल खोलने के लिए रखा है हाँ जहां भी वो चोरी करता है वो स्माइली बॉल जरूर रख जाता है एसे लगता है जैसे कि तुम उसके फैन हो गये गज़ता है नहीं सर खर शुड़ो उसकी कोई तो कमजोरी होगी कोई तो कमजोरी सर एक कमजोरी है क्या बता अच्छा अनमूल और कीमती हीरे हंग जो.. Satsangi. Sir, मेरें एंटरिन्स के लघाने बी तीन एंटरिन्स और वी थेग. जो मैने जील करवा थी. अब एक्जबिश्ट में आने के लिए सिर्फ एकी रास्ता है पर वहाँ पर भी सक्त पहरा है. वंदोस तो अच्छा ही है सचेन. मगर इस मॉंटी को कम्जोर समिझने की गल्ती हम नहीं कर सकते हैं. भेज बदलने में माहिर है आदमी. सर, बेडो. सब कुछ ठीक है? हाँ सर. सारे कामेरास ठीक है ना? पुछ करबड़ तो नहीं है? नहीं सर. मेंगेट का फुटेज दिखाना? ठीक है सर. बारी बारी सबी कामेरास की फुटेज चेक करते रहे ना. मॉंटी भूट शाते रहे. कामेरास के साद छेड़शानी भी कर सकता है. समझे? जी सर. सर, सीचेटी वी कंट्रोल रूम की चेकिंग हम लोग ने कर लिए हैं. ठीक है. आप और निकल, सामने वोले एंट्रेस पर रज़र रख़गों. मैं यहीन एकलिस के पास में हूँ. ओके. ए! कोई अपनी जैकिसर नहीं हिलेगा? जो जहां पर है वहीं पर खड़े रहें. यह लाइट कैसे चलिए? यह कैसे हो सक्ता है सर. मिष्टी के तो तीन तीन बैक अप थे हमारे पास. वह इला नहीं आए सर. त्याहर को गया. सचिन, ब्रवाजा बन कर दो. कहांच, कोई बाहर नहीं जाएगा. आप सब लोग इस तरफ आईए. प्लीज, कॉपरेट कीजिए. इस तरफ आईए. जल्दी. श्रिया, निकल, सब के तलाश ही लो. यह मॉन्टी इसे कमरे पकई होना चाहिए. सर, पावर फेलिर की वज़े से सीसीडी वे रेकॉर्डिंग नहीं हो पायोगी. कोई बात नहीं. इस एग्सिबीशन हाल से भाहर जाने के सारे रास्ते हमने बन कर दी हैं. इनी में से कोई हमारा मॉन्टी है. मैं हवा हूँ. आपके आसपास हूँ. आप मुझे मैसूस तो कर सकते हैं, लेकिन देख नहीं सकते हैं. पकड़ नहीं सकते हैं. मचालाक हूँ, शातिर हूँ, चोर भी हूँ. लेकिन खूनी नहीं. सुभाश की तिजोरी मैंने ही साफ किया था. लेकिन उस लड़की का खून मैंने नहीं किया. सर उन में जितने भी लोग है सब कितर शक्राशले ले ली connecting ति सब समय किसी के बास सर मुझे थी हार कहीं कनी घ्ला कि यह मांटी तीस सेकंड में हार चोडी करना जै चित्थि राखना और इस कमरे से बाहर निकल जाना यह कैसे मुम्किन हो सकता किसी इंसान के लिए अब क्या करें से मॉंटी की तरह सोचो नेखले शुराया है तो कही ना कही तो उसे जरूर बेचेगा शेयर में जितने भी ऐसे जोरी है जो चोरी के गहने खरीते हैं वह पर एड़ ड़ो कि एक बार यह मॉंटी हाथ लग जाए तो सर्फ तीस सेकंड नहीं जिंदगी भर के लिए उसे अंदरी में रहना पड़ेगा पदारो सेधिया पदारो जिखाओ अरे भाया मैंने चोक्का हिरा चाहिए है यह हमारे भाई साफ है आज भाई साब और भाबी जी की सालगिरा है तो भाई साब भाबी जी को बहुत बड़ी आशी भेट देना चाहते है बात समझ में आ रही है कि नहीं है मारे का बात समझ में आ गई आए आए आप लोग खेड़िये में लेखिया आता हूँ कि अधिया मजाग लगा रखा है अधारो यह रूखा तुका खाना नहीं खा नाम को सेटिया दिखावे पे मच जाए यह अंदर की बात है पुलीस की नजर से बचा के रखना पड़ता है पुलीस की नजर से बचा था चोड़िये न अब देखिये यह देखिये 200 साल पुराना है मारवार के राज घराने का अब यह मत उचना यह कहां से आया कड़ी से कड़ी सुलक्षा थी फिर भी हमारी नात के नीचे से हार लेकर गया कैट से सर हमने तो आने जाने के सारे रास्ते भी बंद कर दी थी यहां तक के हर गैस की अच्छे से चेकिंग भी की लिकिन कुछ नहीं मिला से तो तो बश घर गया का सचित? कहा गया है उद्शे किया क्या अपने अप चल कर बाहर गया? सारी चेकिंग की थी 002 मौन्टी ने कोई न कोई चालाकी कि έस मौंटी ने 01 होई न कोई चाला की कि 002 हौर इसकी सारे भादे निका लो 1 लुक जूट आया मारी आख उस्टें um इससे कुछ बढ़ानी है ठोड़ा बेतर कुछ यह तो मतल्ब फिलाल तो मेरे बास नहीं है लेकिन नए आमाल आएगा ना, मैं आपको जरूर बताऊँगा, आप अपना फोन नमबर देखे जाएए बात की बात में देखेंगे, चला, ठेक है उन गैनों में हमारे पुष्टैनी हीरो का हार है, उसमें एक जामुनी रंगा हीरा भी है यह हार मॉन्टी ने जुराया था नहीं सर, नहीं हो सकता, मैंने तो पहले कभी नहीं देखा बर्दान, यह हार सुभाज जी के तीजोरी से चोरी वी थी और चूके डॉली की लाश हमें तीजोरी के अंदर से मिली थी, यह केस सीरे सी आईडी के पास आया था तुमारे डपार्ट्में नहीं, मॉन्टी नहीं पेचाहिए हार, चलो हाँ भाया क्या हुआ, विच्छर बदल गया, जेतूरी हार हाँ जेतूर अब यह बताओ के यह मॉन्टी कहा है मॉन्टी? कॉन मॉन्टी? आपलोग कोई है? वश्मेंट? इंस्पेक्टर दया, C.I.D. से C.I.D.? अब बुला आपने वच्में को सीनियर इंस्पेक्टर वर्धान, क्राइम उनिट जो भी बोलना, सोग समझ के बोलना वरना तुमारी एक गल्ती जिंदगी भार के लिए बारी पढ़ सकती है मुझे माप कर दो, सर मैं ड़र गया था वार, Monty नहीं मुझे बेचया था Monty का नामबर है तुमारे पास? नहीं सर, उसके पारे मुझे कुछ नहीं बता ठीक है हम हमारा एक ओविसर तुमारे दुकान पर छोड़ के जा रहे है अगर दुबारा Monty वापस आला तो हमारे साथ वापस जाएगा Crime Report पर? वर्धन का अंगुठा? यहां तो signature है तो पर अंगुठा क्यों? इन फाइल में तो उन्होंने अंगुठे लगा है सर, इस फाइल पर signature है किसी फाइल्स पर अंगुठा है? किसी फाइल्स पर signature है? चक्कर क्या है? यह बात कुछ आजम ने हो रही है श्रया, तर वर्धन को फोन लगा सर, उनका फोन तो बंद है तो फिर हेड़कॉठेस को फोन करो और उनसे पूछो कि यह वर्धन का अंगुठा और वर्धन के signature यह चक्कर क्या है? हलो जी मैं इंस्पेक्टर श्रया बोल रही हूं CID से मैं इंस्पेक्टर वर्धन से बात करना चाहरे हैं वो है यह भी ओफिस में? अच्छा एक बात बताईए वो अपनी केस फाइल पर signature करते हैं या अंगुठा लगाते हैं ओके, thank you क्या कहा? सर, एड़कॉर्टर के ऑफिसर ने कहा कि इंस्पेक्टर वर्धन पिछले तीन दिनों से ड्यूटी पर ही नहीं आया तीन दिनों से ड्यूटी पर ही नहीं आया? सर, ये भी कहा कि उनका फोन बंदा आ रहा है सर, पिछले दो दिन से तो वह हमारे साथ काम कर रहे हैं कहीं इस वए से तो उन्होंने एड़कॉर्टर में रिपोर्ट नहीं की ऐसा नहीं होता हर हाल में हमें हमें हेड़कॉर्टर तो इंफर्म करना ही पड़ता है अच्छा सिगनिटर के बारे में पूछा तब क्या का? ऑफिसर ने कहा कि छे महीने पहले इंस्पेक्टर वर्धन का अक्सिडन्ट रहा था और उनके दाई ने हाथ में फ्राक्टर हो गया था तब से वो केस फाइल्स पर अंगुठा ही लगाते है लेखिन सेर हम सबने तो इंस्पेक्टर वर्धन को हर जग अपना दाईना हाथ स्तमाल करती हुँ देखा शे बहई ने पहले दाईना हाथ फ्राक्चर हुआ है और फिर भी दाईना हाथ इस्तमाल कर रहा ही है तो फिर है कौनी वर्धन? वही हमारा वर्धन या फिर बेहरूपिया वर्धन आज़ सर्व अभी मेरे साथ थे लेके निकल गए अपाइब एक सवाल पूछूँगा उसका एक जवाब चहिए है और वह भी सच कि वो जो आद्म मेरे साथ यहां पर कौन तब हो उन्टी था को तो ने मुझे रड़ान वह उन्टी था पताया क्यों ने तुमने मुझे मैं मौन्टी को आपके साथ देखके डर गयाता क्या बोलता, उसने आपके सामने मुझे जुप रहने की सनिद्र की दुपष्थ मु मु म सोच समस्के बोलना हूँ मौन्ट тоб मौन्ट य इटी मौन्टी पिछले दो दिनों से ठकता रहा हम अही है हमारे साथ बैठा, हमारे साथ खाना क्या हमारे साथ बात थी यहा तक ही हमारे साथ त्रेकिकाग भी करने आया था और फिर भी हमें पता तक नहीं चला कि यह इस्पेटर गृतान ने क़्िसे उंटि है हा था हमें दूत Kerryम ese वह थो जह सुचिंग, क्यों वही गल्टी हमछे? वह थे वही गल्ती? वही हम अम्सम को बेवकूओ बनाने दिया? कैसे । कैसे इसी को भी चखने ही वाओ। ते भी कि शखने हम दिया ही थी थी निहीं कभी उस पर शखने ही थी नहीं दया है सिर्फ तुम्हारी गलती नहीं हम सब की गलती है हम सब की गलती है समझ में नहीं आता समझ में नहीं आता इस मॉन्टी को पता कैसे चला कि मैंने इंस्पेक्टर वरदान को फोन पर कहा था कि तू हमारे साथ इस केस की तैकिकात में आजा कैसे पता चला, कैसे, उस वक्तो हमारे अला और कोई भी नहीं था बियोरो में, कैसे, माई गॉर्ड, माई गॉर्ड, कैसे एला, कैसे, जिस थाहरो में, सफस्दूना बंसॉ athletics इजर्ट में, जिस वक्तो हमोचो में, बसित किसे, मैं रहॉर्फ 5000 पहल्य है, मैं थूक्तो हमारे बार प्रों भी बाष्ट, अब केसे पकड़े से हां सर चोरो का राजा लगता है यह मॉन्टी हर एक चाल के पीछे इसका बहुत बड़ा प्लान होता है सर बहुत अगलमंदी और बहुत चालाकी से काम करता है यह मॉन्टी हां सर इस वक्त तो कहीं बैट के हांसरा होगा हम पर हां चूलू पर पानी में दूबना चाहिए शर्म के मारे शर्म की बात तो है काश यह खबर अगपारों में छब जाए सी आइडी के तो नाक कट जाएगी हाहा मैं तो उनके सामने ही कड़ा था फिर भी सी आइडी मुझे पैचान नहीं पाईगा सर अगली बार अगर यह हमारे सामने आए तो हम तो पकड़ fragment नहीं पाएँ गैं क्यों नहीं पकड़ पाएँगे सर अव बेस बदलने में माहर है यह بउच अलाक है सर सारे देशों के पुलिस असे पकड़ने में ना काम ओगग है सर मेकिन कुछ तो करना ही पड़ेगा पकड़ना तो पड़ेगा ही कुछ तो करना ही विए जाओ शर ये तक इतना शातिर है पकड़ेंगे कैसे इसे वही तो कुई सुराग भी तो नहीं हमारे पास क्या करेंगे कैसे पकड़ेंगे इसे सर इस ट्रैकर के हसाब से काफी नजदीग लग रहा है मॉल्टिक हाँ, एक मिली यह मॉन्टी पान्सो मीटर की रेडियस में है सर, मॉन्टी के काफी करीब आगा है हाँ, बहुत हासी आ रही है चला, बहुत शौक है ना, तुझे अकबारों में ख़बर चापने करे एसीभी साब तेरा फ्यूरों में इंकजार कर रहे है लीडिया वालों को भी बुला लेंगे सर, मैरे डॉली का खुण नहीं किया है मैं आपको बार बार सचा नहीं के कोशिश कर रहा हूँ कि मैने डॉली का दहीं मारा है इसलिए मैं इंस्पेक्टर वर्दान बढ़ गया था तेरा डॉली का दाथ कुछ लेना तेरा नहीं है मैंने तो डॉली को दिरखा भी नहीं है जूट तुम और डॉली उस रात बंगले में गय थे हाँ सर मैं उस बंगले में गया था लेकिन सिर्फ छुरी कंदे जूली वा किया कर रही थी? मुझे कुछ नहीं बता सर मैं चोर हूँ खुणी नहीं मैंने सो dic territori यकीए लिकिन आज तक किसे का खुण नहीं किया मैं खुणी नहीं हूँ बेबे कजरु सर बेभे कजरु अगर तुमने डॉली का खून नहीं किया तो फिर किसने किया है क्यों बताओ क्या हुआ था उस रात को उस बंगले में उस रात मैं सुभाश की गार उसकी तीजोरी में रखे गहने चुरी कर देगया था मुझे बता था कि सुभाश अपनी पत्ली के साथ दुभाई गया हुआ था सर जैसे मैंने किसी के आने के हड़ सुनी मैं खिड़की से भाग गया था मगर भागने से पहले तुम्हेरे पास इतना समय था कि तुम माइक्रोफोन वारी बॉल तेजोरी में रखके भाग सको सर, स्माइली बॉल केंदर और मैं पहले से ही माईक्रोफोन फिट कर के रखता था और जहां-जह में चोरी करता था वहां बॉल रखते था लेकिन क्यों जब उन लोगों को पता चलता था कि उनके कीमती गहरे और हीरे चुरी हो गए तो उनके रोने की आवाज उनके दुख से कोसने की आवाज मुझे सुनकर बहुत अच्छा लगता था बड़ा अजीब शौक है इसका मतलब चुरी करने के बाद तुम आकर रिसीवर के सामने बैठ जाते थे लोगों का रोना सुनने के लिए है नहीं सर मैंने रिसीवर के पास एक रेकॉर्डिंग मशन रखी है जब भी मुझे फुरसत मिलती है मैं वो रेकॉर्डिंग सुनता लेकिन इस पार जब मैंने रेकॉर्डिंग सुनी मुझे पता चला कि लड़की का खून हो गया है और C.I.D. आफिसर्स को मुझे शक है कि मैंने उस लड़की का खून किया है तो मैं डर गया है इसलिए मैंने सोचा कि मैं इंस्पेक्टर वरदान बनके आपके टीम में जू किया है समझें तब ये बताओ उस एग्जिबिशन में इतनी कडी सुरक्ष होने के बावजूद भी तुमने ओगेने चुराए के से जब मैं उस एग्जिबिशन के कंट्रोल रूम में गया था चेकिंग करने के लिए तब मैंने वहां पे छोटा सब बगरश तीक है बारी सबी कैमरेश की वुटेज चेक करते रहना जी सर मॉन्टी भहुत शातिर चोर है कैमरा के साथ छेड़ खाने भी कर सकता है उस बग की वज़े से तीस सेकंड तक पावर चला गया था आप लोगों ने सब की तलाशी ली मुझे इंस्पेक्टर वर्दान समझ कर मेरी तलाशी नहीं ली इंस्पेक्टर वर्दान कहां है नेरे खार परे सर सही सलामत मैं किसी को कोई चोटने ही पहुचाना चाहता था सिर्फ आपको विश्वाज लाना चाहता था कि मैंने डॉली का खून नहीं किया अर्चा तुवारे तिजोरी में वो माइक्रोफोन रख के जाने तक डॉली उस कमरे में नहीं आया थी, राइट? नहीं. फिर तो सर उस रिकॉर्डिंग मशीन में डॉली या फिर उस खूनी की आवास तो ज़रूर रिकॉर्ड होई होगी. वो रिकॉर्डिंग सुननी है मैं. तुम? तुम यहां क्या कर रहा हो? जो मैंने तुमसे कहा था कि हम कल मी लेंगे तो? कल किसने देखा है डॉली? हो सकता है कि तुम कल का सवेरा ही ना देख पाओ? तुम मेरे पासमात आना! वर्ना! वर्ना क्या होगा? आज तुम जो हो मेरी वजय से हो! मेरे टुकड़ों पर पल्ले वाली आज मुझे ही ब्लैक्मिल करने लगी! प्लीज, माफ कर दो मुझे! इसलिए एक मैंट, थ्रद थोड़ा रिवाइन टोर और फिर सिचलाओ. आज तुम जो हो मेरी वज़े से हो मेरे टुकड़ों पर बल्ले वाली आज मुझे ही ब्लैक्मिल करने लगी प्लीज, माफ कर दो मुझे सुना असर, जब आसपास माइक्रो फोन या स्पीकर वगरा होता है तो फोन आते वक्त इसी तरह की आवाज आती है एक्साटली, है ना? आज सर, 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 हो सकता है उस वक्त सुबाश ने डॉली को फोन ट्राई किया लेकिन सर, डॉली तो अपना मुबाइल घर पर बूल गई थी अगर डॉली अपना फोन घर पर बूल गई थी तो वहाँ पर जो फोन बजा था वह उस अजनबी का फोन हो सकता है उस खोनी का फोन श्रया काम करो सारे मुबाइल कमपनिस को फोन करो और पता लगाओ उस रात देड़ और दो बज़े के बीच सुबाश की घर पर किस नंबर से फोन आया था अगर वह पता चल गया तो ये भी पता चल जाएगा उस अजनबी का उस खोनी का फोन नंबर और वो है कौन ये भी हाँ हाँ अपनी विजनस की सफलता के लिए आपने जो भी निड़े लिया है बिलकुल सही अब आपको जो भी कांटक्ट चीए अब आपकी मदद करूँगा सियाइडी से बचने में तुमारी कौन मदद करेगा सियाइडी आप लोग यहाँ अपरादी जहां सियाइडी वहाँ तुम्हे क्या लगा था एड़ी का मड़ करने के बाद तुम सियाइडी को चक्मा देने में असानी से काम्याब हो जाओगे मदद, दॉली का? मैं वहलाद दॉली का खून क्यों करूगा? सर्वें दिदो सुजाण अच्छा हमने तुम्हारा फोल रिकॉर्ड चेक किया विदुद जिस दिन डॉली का खून वा तुम भी मौजुद थे मिस्टर सुबाश के पंगलो पे डॉली के साथ तुमारी जो भी बाते हुई है उसके रिकॉर्डिंग है एक मारे पास जाओ तो फोरंसिक टेस्ट करवा सकते है चले बेरो डॉली को क्यों आ रहा तुमने सर डॉली मेरे लिए काम करती थी लेकिन वो तो सुबाश की सेक्रेटरी थी ना सर मैंने उसे सुबाश के आं सेक्रेटरी की जॉब दिलाए थी दरसल वो मेरी खबरी थी सर मेरी डेटेक्टिव एंसे में एजेंटों को बड़ी-बड़ी कंपनी में जॉब दिलवाते हैं थाकि वहाँ के मालिकों के अंदर की ख़पर मुझे देश के और फिर तुम उस कबर के जरीए उन मालिकों को ब्लैक मेल करके उनसे पैसे निकलवाते थे इन? लेकिन सुबास ने तो तुमें उस कमपनी के इंफार्मर को ढूण निकालने का काम सवपा था ना? डॉली ही वो इंफार्मर थी मैंने ही चाहता था कि सुबास को इन सारी बातों का पता चले इससे मेरे प्लैन पर पानी फिर जाता इसलिए मैंने उसे कहा था कि डॉली बहुत इसी थी है अगर डॉली तुमारे लिए काम करती थी तो उसका खून करके तुमने अपनी पैरों पे कुलाड़ी क्यों मारी सुर डॉली की नियत खराब होगी थी लालची होगी थी वो वो मुझे ब्लैक मिल्क करने लगी थी दमकी देती थी कि अगर मैं उसे जादे पैसा ने दिया तो C.I.D. के साब ने मेरे सारी पोल खोल देगी मैंने उसे बहुत समझारी कोशिश की साथ लेकिन उसने नहीं मानी तो तुमने उसे मार दिया उसे तिजोरे में बंग कर दिया मेचारी घुट-घुट कर मर गई तुम जै सुखो थो फांसी ही होनी चाहिए फांसी फांसी